हेलो मित्रों, आज हम आपको पिछली परीक्षा में पूछे गए गणित के महत्वपूर्ण प्रश्न बताने जा रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है, यदि एक वृत्त की परिधि चार पाई से आठ पाई बढ़ाई जाती है तो उसका क्षेत्रफल होगा। चार विकल्प दिए हुए हैं। पहले परिधि कितनी थी? प्रारंभ में परिधि कितनी थी? परिधि चार पाई। परिधि का सूत्र क्या होता है? टू पाई आर. दो बार परिधि दी हुई है तो इसलिए इसको आर वन मान लेंगे, बाद वाले को आर टू मान लेंगे, बराबर चार पाई। तो आर वन बराबर आ गया चार पाई बटे दो पाई। पाई से पाई कैंसिल हो गया, दो दूनी चार। आर वन का मान आ गया दो। आर वन का मान आ गया दो, तो क्षेत्रफल कितना हो गया? क्षेत्रफल क्षेत्रफल हो गया pi R one square. Pi pi ऐसे ही छोड़ दी, आर वन का मान दो की घात दो, मतलब कितना हो गया? पाई गुणा चार बराबर चार पाई। क्षेत्रफल कितना आ गया? चार पाई। उसके बाद में देखेंगे क्या है, उसके बाद में आठ पाई तक बढ़ाई जाती है। फिर परिधि बाद में कितनी हो जाती है? बाद में बाद में परिधि हो जाती है आठ पाई। परिधि के सूत्र क्या होता है? टू पाई आर. ये बाद वाली है तो आर टू मान लिया आठ पाई। तो आर टू बराबर हो गया आठ पाई बटे दो पाई, इसके बटे में आएंगे, इधर गुणा में है तो इधर कैसे में आएंगे? बटे में भाग में दो पाई। पाई से पाई कैंसिल हो गया, दो चौक आठ। तो आर टू का मान क्या हो गया? चार। क्षेत्रफल निकाल लेंगे। क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ आर टू है तो आर टू का स्क्वायर, पाई से छोड़ दिया, आर टू का मान चार की घात दो बराबर हो गया पाई गुणा सोलह। चार घात दो का मतलब हो गया चार गुणा चार यानी कि सोलह, या फिर ऐसे कह सकते हो चार का वर्ग कितना हो गया? सोलह पाई। अब पूछ रहा है, क्वेश्चन में पूछ रहा था चार पाई से आठ पाई बढ़ाई जाती है तो उसका क्षेत्रफल होगा, क्षेत्रफल कितने गुना हो जाएगा, क्वेश्चन में ये पूछा गया है। तो क्षेत्रफल पहले कितना आया? पहली बार में चार पाई आ रहा, दूसरी बार में कितना आ रहा? सोलह पाई। तो ये कितने गुना हो रहा है? तो चार चौक सोलह, चार गुना हो रहा है। कितने गुना हो रहा है? चार गुना। चार गुना कौन से वाले विकल्प में दिया हुआ है? चार गुना दिया हुआ है सी वाले विकल्प में, तो सी विकल्प इसका सही हो जाएगा। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखेंगे, दूसरा क्वेश्चन, यदि एन प्राकृतिक संख्याओं का माध्य पंद्रह है तो एन मान है, तो एन का मान बताना है। तो एन प्राकृतिक संख्याओं का माध्य बराबर दिया हुआ पंद्रह। एन प्राकृतिक संख्याओं के माध्य का सूत्र होता है एन प्लस वन बटे दो। एन प्राकृतिक संख्याओं के माध्य का सूत्र होता है जी। बराबर इसका माध्य के दिया कितना? पंद्रह। पंद्रह ऐसे चलने दिया, इसका इधर सूत्र लगा दिया। दो की दो इधर भाग में इधर गुणा में जाएँगे तो एन प्लस वन बराबर पंद्रह गुणा दो। तो एन प्लस एक बराबर हो गया तीस, पंद्रह दूनी तीस। तो एन बराबर हो गया तीस माइनस एक, इधर प्लस का एक है, इधर जाएगा तो माइनस का एक। तो एन बराबर आ गया उनतीस। एन का ही मान पूछा था। उनतीस कौन सा वाले विकल्प में दिया हुआ है? डी विकल्प में दिया हुआ है। तो इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। इसी प्रकार अब तीसरा क्वेश्चन देखें क्या, किसी दिन सुबह छः चौदह बजे से आठ दो बजे शाम तक घंटों तथा मिनटों की संख्या बतानी है। कितनी होगी? चार विकल्प दिए हुए हैं। तो छः चौदह से आठ दो, पहले छः चौदह से आठ दो सुबह ही निकाल लेंगे। यहाँ आप घंटे लिखे ले रहे हैं हम, इधर मिनट लिखे ले रहे हैं। यहाँ छः चौदह से सात बजने के लिए कितने मिनटों की आवश्यकता होगी? छियालीस मिनट और होंगे तो सात बज जाएँगे। तो यहाँ छियालीस मिनट लिख लिए। फिर सात बजने से आठ बजने तक कितने घंटे की आवश्यकता होगी? एक घंटे की आवश्यकता होगी। उसके बाद में आठ बज के आठ आठ बजने के बाद में आठ दो तक कितने मिनटों की आवश्यकता होगी? दो मिनटों की आवश्यकता होगी। दो मिनट लिख लिए। फिर जी तो सुबह की बात हो गई। छः चौदह से आठ दो तक सुबह सुबह की बात हो गई, लेकिन शाम के पूछे, जब सुबह आठ की बात हो गई तो शाम को बारह घंटे और ऐड कर लिए जाएँगे। तो कुल मिला के कितने हो गए? बारह एक तेरह घंटे छियालीस दो अड़तालीस मिनट। ये घंटा तेरह घंटा अड़तालीस मिनट। तो आंसर क्या आ गया? तेरह घंटा अड़तालीस मिनट। कौन से विकल्प में दिया हुआ है? तेरह घंटे और अड़तालीस मिनट पहले वाले विकल्प में दिया, तो इसका पहला विकल्प सही हो जाएगा। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन देखें क्या है। एक संतरे का मूल्य ढाई रुपया है, साढ़े तीन दर्जन संतरों का मूल्य होगा। एक संतरे का मूल्य कितना है? एक संतरे का मूल्य बराबर ढाई रुपया, मतलब दो रुपये पचास पैसे। ढाई का मतलब यही तो हुआ। तो एक दर्जन का कितना हो जाएगा? एक दर्जन संतरे का मूल्य कितना हो जाएगा? एक दर्जन में बारह होते हैं, तो बारह के गुणा दो पॉइंट पचास से कर दी जाएगी ढाई रुपये से। तो गुणा करने पर कितना आया? जीरो, बारह पंजे साठ और बारह दूनी चौबीस और छः तीस, तीस रुपये आ गया। कितना आ गया? तीस रुपये। तीस रुपये एक दर्जन का आ गया। पूछा कितने दर्जन? साढ़े तीन दर्जन। तो साढ़े तीन दर्जन का कितना हो गया? तीन दर्जन को हो गया तीस गुणा तीन, नब्बे रुपये हो गया। और आधे दर्जन का कितना हो गया? तीस के हिसाब से आधे दर्जन का पंद्रह रुपये। टोटल को ऐड कर लिया तो कितना आ गया? एक सौ पाँच रुपये। कितना हो गया? एक सौ पाँच रुपये। साढ़े तीन दर्जन का कितना हो गया? एक सौ पाँच रुपये। कौन से वाले विकल्प में दिया हुआ है? डी वाले विकल्प में दिया हुआ, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखेंगे।
दो बटे तीन में कितने एक बटे छः हैं? जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आए तो जो छोटी संख्या होती है उससे बड़ी वाली को भाग कर देते हैं, या फिर जो पहले पूछे कितने कितने एक बटे छः हैं, जो पूछा जाए कितने हैं उसको बटे में रखते हैं। तो क्या हो गया, दो बटे तीन बटे एक बटे छः। जे भाग वाला जो सबसे नीचे वाला कहाँ पहुँचता है, सबसे ऊपर वाला जे कहाँ आता है, यहाँ पे एक के पास आएगा। तो क्या हो गया, दो गुणा छः बटे तीन गुणा एक, तीन दूनी छः, यहाँ दो बचा यहाँ दो बचा, कितना आ गया, दो दूनी चार, चार, दो बटे तीन में चार एक बटे छः हैं। चार कौन से वाले विकल्प में दिया हुआ है, ए वाले विकल्प में, तो इसका पहला विकल्प सही हो जाएगा। Thank you for watching video.